प्रिचार करने वह उनके घर में बैट के उन लोगों से बीरुधी लोगों से बात चित किया सब को उनके साथ भोजन किया वो डिप्टी सियम उनलों के साथ भोजन किया हम लोग 10 जा रात तक बिठे रहा गए वो कार्ज करता समिक छाबे ठग में नहीं गई तो गुस्ता यहीं से पेदा और क्या-क्या उस्ताय में जानते हैं एक बार पहले जो गए थे वो पुले विधायक गोपाल मंडल अपनी आउकात पे रहे दल बदलू नेता समराच चौदरी भागलपूर के गोपालपूर विधायक नरेंद्र कुमान नीरज उर्फ गोपाल मंडल ने पिछले दिनों डिप्टी सीम तार किशोर पर साथ के भागलपूर दौरे और विरोधिय जिसके बाद भाजपा जद्यू विधायक पर हमलावर हो गया और मंत्री समराच चौदरी से लेकर भाजपा नेताओं ने जद्यू विधायक को आड़े हाथ हो लिया था बावजू दिसके गुपालपूर विधायक आज भी अपनी बातों पर अडिग है और अपने आवास पर फिर एक बार प्रेस कॉन्फरेंस कर डिप्टी सीम के साथ मंत्री समराच चौदरी पर हमला किया उन्होंने वंत्री समराच चौदरी को दलबदलू और आउकात में रहने की सलाह दी वही डिप्टी सीम तार किशोर प्रसाथ पर भागलपूर आकर पैसे तहसीलदारी का आरोप लगाया उन्होंने अपने को जद्यू के सच्चा सिपाही करार देते हुए कहा कि समतापाटी से साथ है और कारिवाई से नहीं डरते जन्ता के साथ हैं और जन्हित में जन्ता के पक्ष में बोलने का काम करने की बात कही और कहा कि वे कुरसी बचाने के लिए दाजनीती नहीं करता है आप लोग सोचते होंगे बार बार क्यों वियान देते हैं जब जब ठोकर हमको मारता है थमको प्रदास नहीं होता है हमारे मान्या डीप्ती सियम तारके सरवाबु यहां पर आए भागल पुर आए वहां आए और इसके लिए नहीं जो बयान दिया समराठ चवधरी दल बदलू लोग उन्होंने हमको बोला इनका मानसीख स्लतुनन बिगर गया इनको दल से निकाल देना चाहिंग you तो मानशीः संतुणन हम्हां नहीं भी रहारा है। मौन सीः संतुनन सही है लेकिन आखिर, क्यों भी रहा क्यों जो इस खरोस में बुले बुछे कोई बोलता है एंडिए गतवनड़र के जो इफ्टी से है उनके खिलाब ऑन से खिलाफ क्यों मतलब कोई नहीं बिकल्ब था इसलिए उनके पिताजी के जोरी पारी पिताजी का मित्र पिताजी का साथी उनके पिताजी समान उनने बयान दिया यह दल में थोड़ो रहा है वहाँ जीरे में पैदा लिया वही सूथ पत्ति उनकी हुई उसके बाद उन्हों अपना फिर ये जदियूम आया, MLC बना के लाया, जदियूम में, मंत्री बना दिये, फिर वो क्या क्या, ये माजी के साथ हम पार्टी में चला गया, उसके बाद भी MLC बन के जदियूम आया है, वो चुना लड़ के देखागा, मैं तब ना, दम नहीं है चुना लड़ने का, चुना तो मैं लड़ता हो, डकार के बोलता हो, पचीस जार से मैं जीता हूँगा, साथो का साथो सिर्व, भागलपूर जी लाका मैं जीता हूँ, हम सिर्फ MLC नहीं है, विधायक नहीं है, हम नेता है नेता, क्यों हम ऐसा बयान दिये, तो बयान इसलिए मैं ने दिया, तार्केश्वर प इंसल्ट होता है, बेजिती होता है, लोगों ने काता है, डिप्ती से मैं आपको बुलाए नहीं, हरास होता है, तब दुबारा फिर आया ना, फिर बोला चुनावी समिक्षा करेंगे, ने चुनावी समिक्षा नहीं, ये समिक्षा बैठक करें कार्ज करता के साथ, हम करीब परिबन दो सो कार्ज करता रात में दस्व तक बैठे रहे और वह वहां गये नहीं गये वहां जाने के बाद अपना वह सुरेश भगत जी लोचपा से चुनाव लड़े हुए थे जब वहा भूमिहार जाती निर्दली लड़े हुए थे पहले भाजपा प्रखंड अध्यक से अनिल जादव जी हमको चुना हराने में लोचपा का परचार करने वहला यह गुलावी लोचपा का परचार करने वहला उनके घर में बैठके उन लोगों से बिरोधी लोगों से बात चित किया सबको उनके साथ भोजन किया वो डिप्टी सियम उन लोगों के साथ भोजन किय हम लोग दस रात तक बिठे रहा गए कर्ज करता समिक्षा बेठंग में नहीं गई तो गुस्ता यहीं से पेदा और क्या-क्या उस्ताय में जानते हैं एक बार पहले जो गए थे लोगों को अब करीब बावन घर फसा हुआ है जो खरने धार बोलता है जल उसी में गिरता है न पाइसवा एक ठाक करने के लिए बोला था दुबारा जो गए नहीं वहां बैट के परविन भगत के घर में वह कम सकम नहीं कुछ तुम यहां चले आओ नहीं आया वह बयान दिया जिला द्यक से हटा देगा टीकट नहीं मिलेगा इसलिए मेरे ब्यान दिया और यह एक बार जब आये यहां पर क्या कहा जाए श्विक च्छा बैठक में ही डिया डियम हम लोग बैठे हुए थे डियम के साथ यहां से उठेज सिधे गए यह वहां पर कहने का मतलब नगरपनचायत मैं गए तो वहां पर उसके साथ बैठे उठे गर्सभी ए फिर उनके साथ चाइप ठीक है जना इद्व नगरपंचायत है और नव्मेयर डिप्टी मेयर है जना ही चाहिए चुक्ति उन्हें के पास यह मंत्राले है नगरविकास का मंत्राले है जना ही चाहिए अब की बैयार क्या सोच के गए भोजन करने के लिए जो रोहित पांडे को हराने का काम क्या 23,000 बूट लाया रोहित पांडे अपना बचने के लिए बयान देते हैं भारत जनता पर्टी के प्रदेशत जग बोलते हैं इनको दल से निकाला जाए वह क्यों आप क्यों ने इसलिए ऐसा करते हैं तो हमको गुष्षा आता ही है गुष्षा आयत मैंने ब्यान दिया मैंने दुस्मन के साथ दोस्ती करना यह रोहित पांडे के दुस्मन के साथ हाराने वाले के साथ दोस्ती करना यह क्या डीप टी सियम अच्छा काम कर रहे हैं बिलकुर बुरा काम कर रहा है मैं तो यह कहना चाहता हूं मैं प्रदेश अध्यक्ष और भाजपा के राष्टी अध्यक्ष को भाई इनको यह डीप टी सीम पोष्ट हटाया जाए हमको क्या निकालेगा हम तो छोटा करमचारी है सच्चा सिपाहिजब से समता पाटी का गठान है इतना दुकान है कि मत पूछिए कमी नहीं है कि लुदे ही दिया जानते नहीं लेकिन वहां का लक्सान दो पेटी लोट करके गए ट्रेन में इसलिए ऐसा करते हैं तो हमको गुष्षा आता ही है गुष्षा आत मैंने ब्यान दिया मेरे दुस्मन के साथ दोस्ती करना यह रोहित पांडे के अध्यक्ष को भाई इनको यह डीप टी सियम पोष्ट हटाया जाए हमको क्या निकालेगा हम तो छोटा करमचारी है सच्चा सिपाह हिजब से समतापाटी का गठन रहा तब से उनके साथ है निकाल दे निकाल दे निकलने कोई बात नहीं राजनित नहीं सिर्फ धुल मिल र को सब्स्वेंट कर देते हैं बड़े लोगों से मुह लगाते मुह क्या लगांगा जूरी पारी का आदमी है उनको एक मंतरा ले दिया तुम यह काम देख लो हमको नहीं दिया है क्या बोलेगा कभी चुनावलर के देखा है चुनाव कैसा होता है नहीं देखा है इसलिए सम्राट चौधरी अपने आवकाद में रहे बस बताइए ना उनकी मम्मी दिदी क्या बोलती है सुधा स्री बास्तव बंती रहे गंगता ने बूट दे ते रहा इनका क्या उकाद है क्या हस्ति क्या ब्यान देगा मेरे बारे में भाई क्या दे सकता है गलत बात वो कुकर्म करने क्लया कुकर्म का खोज करो ने भाई प ऀस्टाम श्री वाष्टाफ तब क्या बोलेगा मेरे बारे मैं रोय परमान राजनिति क्या चोड़ा चुनाव जीता हुआ चुनाव हार गया पर्मराजनितिक व्यक्ति है जो राजनिति छोड़ देंगे अब ज्यादा मत बोला ही बहुत बात हम बोल देंगे वो प्रदेश अध्यक्ष हैं भाजपा के संजेज इस्वाल वो इसलिए बोला कि वह है उनके दल के डिप्टी सियम का तोहिनी हुआ तोहिनी हुआ तब उनक देगा घर में बढ़ जाएंगे लेकिन बोलने एक लिए चुक है अन्नाहाजारी बन जाएंगे रोहित पांडे को तो अपने बैज़त किया वो तुम निरलज है कौन कौन जिलाद्यक